गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम स्टडी करेंगे मूत्र निर्माण की क्रियाविधि के बारे में। इससे पहले की क्लास में हमने नेफ्रॉन्स की संरचना के बारे में पढ़ा था और नेफ्रॉन्स होता है यह उत्सर्जन की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई होती है और नेफ्रॉन्स के अंदर मूत्र निर्माण की क्रियाविधि संपन्न होती है। और मूत्र निर्माण की क्रियाविधि होगी उसमें यूरिया युक्त जो रुधिर होता है, यह यूरिया युक्त रुधिर होगा, वह यूरिया युक्त रुधिर होता है, वह रुधिर धमनी के माध्यम से किसमें लाया जाएगा, तो आपको ध्यान रखना नेफ्रॉन्स में, यानी उत्सर्जन तंत्र तक लाया जाएगा और उत्सर्जन तंत्र में ये नेफ्रॉन्स में प्रवेश करता है। और नेफ्रॉन के अंदर प्रवेश करने के बाद में नेफ्रॉन्स में इनका क्या होगा, निस्यंदन होगा और जिसके फलस्वरूप मूत्र का निर्माण होता है। मूत्र के निर्माण की क्रियाविधि होती है उसमें निम्नलिखित तीन चरण होते हैं। पहला आपको ध्यान रखना है अल्ट्राफिल्ट्रेशन या परानिस्यंदन, ग्लोमेरुलर परानिस्यंदन या परानिस्यंदन या अल्ट्राफिल्ट्रेशन कहा जाता है। तो पहली प्रक्रिया होगी जिसे हम क्या कहेंगे, अल्ट्राफिल्ट्रेशन कहा जाता है। तो इस प्रकार से अल्ट्राफिल्ट्रेशन या परानिस्यंदन की क्रियाविधि होगी। दूसरा चरण होता है वह हमें ध्यान रखना है, सेकंड चरण होगा जिसे हम क्या कहेंगे, वर्णात्मक पुनः अवशोषण, सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन या वर्णात्मक पुनः अवशोषण। तो इस प्रकार से सेकंड चरण हो जाएगा वर्णात्मक पुनः अवशोषण। तथा थर्ड चरण होता है वह हमें ध्यान रखना है स्त्रावण या सीक्रेशन या इसे नलिकीय स्त्रावण भी कहते हैं। तो ये तीन चरण होते हैं जिसके माध्यम से मूत्र निर्माण की क्रियाविधि संपन्न होती है। तो आप क्या ध्यान देंगे, यूरिया युक्त रुधिर जो कि किसमें बनता है, यकृत में बनता है। यूरिया का निर्माण यकृत में होगा और यकृत में बनने वाले यूरिया युक्त रुधिर होता है उस रुधिर को धमनियों के माध्यम से नेफ्रॉन्स में लाया जाता है, यानी उत्सर्जन तंत्र तक और उत्सर्जन तंत्र से नेफ्रॉन तक पहुंचता है। नेफ्रॉन में पहुंचने के बाद में इसकी निस्यंदन की क्रियाविधि होगी, छानने की क्रियाविधि संपन्न होती है और जिसके फलस्वरूप मूत्र का निर्माण होता है। मूत्र निर्माण की क्रियाविधि होती है उसमें निम्नलिखित तीन चरण होते हैं, परानिस्यंदन, वर्णात्मक पुनःअवशोषण और तीसरा कौन सा हो जाएगा, स्त्रावण होता है। सबसे पहले बात करते हैं हम परानिस्यंदन के बारे में। परानिस्यंदन के बारे में आपको ध्यान रखना है कि जो परानिस्यंदन की क्रियाविधि होती है वह दो भागों के माध्यम से होती है। एक तो आपको ध्यान रखना है बोमेन संपुट एवं दूसरा भाग हमें ध्यान रखना है ग्लोमेरुलस। तो बोमेन संपुट एवं किस भाग में संपन्न होगी, ग्लोमेरुलस भाग में संपन्न होती है। तो यह परानिस्यंदन की क्रियाविधि होती है वह क्रियाविधि बोमेन संपुट, ये भाग है जो कब से क्या करती है उसे हम बोमेन संपुट कहेंगे। और इसके अतिरिक्त आप ध्यान देंगे ग्लोमेरुलस जो कि अपवाही धमनी होती है, उस अभिवाही धमनी के कई शाखाओं में बंटने से ग्लोमेरुलस का निर्माण होता है। इन दोनों भागों के अंदर क्या होगा, परानिस्यंदन की क्रियाविधि संपन्न होती है। परानिस्यंदन होगा उसमें आपको ध्यान रखना है कि जो सबसे पहले अभिवाही धमनी होती है उस अभिवाही धमनी के द्वारा रुधिर को लाया जाता है। अभिवाही धमनी के द्वारा इसमें क्या किया जाएगा, रुधिर को लाया जाता है। तथा आप ध्यान देंगे तो आपको ध्यान रखना अपवाही धमनी होती है, उस अपवाही धमनी के द्वारा रुधिर को बाहर की ओर ले जाया जाता है। और इसमें देखो अभिवाही धमनी जो रुधिर को लाती है, उस अभिवाही धमनी और आपको ध्यान रखना है जो बोमेन संपुट के आंतरिक जो झिल्ली होती है वो झिल्ली मिलकर के और एक परत का निर्माण करेंगे जिसे हम परानिस्यंदन कला कहा जाता है। परानिस्यंदन कला कहा जाता है, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कला कहा जाता है, या इसे ग्लोमेरुलस कला भी कह सकते हैं। तो परानिस्यंदन कला का निर्माण करते हैं। ये कला होती है वो एक छलनी की भांति कार्य करती है। किसकी भांति कार्य करेगी? छलनी की भांति कार्य करती हैं। और जिसमें पोडोसाइट्स कोशिका उपस्थित होती हैं और ये पोडोसाइट्स कोशिका जिसमें छिद्र उपस्थित होंगे जिनकी सहायता से जो निस्यंदन की क्रियाविधि है वह संपन्न होती है। अब ध्यान दीजिए कि सबसे पहले अभिवाही धमनी है वह रुधिर को लेके आती है और इस अभिवाही धमनी का जो व्यास होता है वह अधिक होता है और व्यास अधिक होने के कारण से यह अधिक दाब के साथ रुधिर आएगा, परंतु अपवाही धमनी का व्यास होता है वह कम होता है। अपवाही धमनी का व्यास क्या होगा, कम होगा। तो ये इस प्रकार से हमें ध्यान रखना है। तो यहाँ तक आप देख लीजिए कि आपको ध्यान रखना है बोमेन संपुट एवं ग्लोमेरुलस होगा, उसके द्वारा परानिस्यंदन की क्रियाविधि संपन्न होती है। बोमेन संपुट और ग्लोमेरुलस की झिल्लियाँ मिलकर के और निस्यंदन कला का निर्माण करते हैं और निस्यंदन कला होती है वह छलनी की भांति कार्य करती है जिसके माध्यम से रुधिर को निस्यंदित किया जाता है, छाना जाता है। इस प्रक्रिया में आपको ध्यान रखना कैसे छाना जाता है, तो आपको ध्यान रखना अभिवाही धमनी होगी वह रुधिर को लाती है और अभिवाही धमनी का व्यास होता है वह अधिक होता है, जबकि अपवाही धमनी जो कि रुधिर को बाहर की ओर ले जाती है उसका व्यास क्या होगा, कम होता है। और इसका व्यास कम होने के कारण से रुधिर कुछ देरी तक इसमें इस भाग में क्या हो जाएगा, रुक जाता है, यानी ग्लोमेरुलस में कुछ समय तक रुक जाता है। और ग्लोमेरुलस में कुछ समय तक रुकने के कारण से एक दाब या प्रेशर क्रिएट होता है, एक दाब उत्पन्न होता है, प्रेशर क्रिएट होता है और इस दाब को हम क्या कहते हैं, ग्लोमेरुलस हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर कहा जाता है, या इसे हम क्या कहेंगे, ग्लोमेरुलर द्रव स्थितिक दाब कहा जाता है। तो ये दाब उत्पन्न होगा जिसे हम क्या कहेंगे, ग्लोमेरुलर द्रव स्थितिक दाब उत्पन्न होता है। कौन सा दाब उत्पन्न होगा, ग्लोमेरुलर द्रव स्थितिक दाब उत्पन्न होता है। तो यह हमें ध्यान रखना है, ग्लोमेरुलर द्रव स्थितिक दाब या ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर उत्पन्न होता है। और ये ग्लोमेरुलर द्रव स्थितिक दाब होगा, वो दाब किस कारण से उत्पन्न होता है, तो आप क्या ध्यान देंगे, अभिवाही धमनी का व्यास अधिक, अपवाही धमनी का व्यास कम होता है, जिसके कारण से रुधिर कुछ समय तक ग्लोमेरुलस में रुक जाता है और रुकने के फलस्वरूप एक दाब उत्पन्न होगा और उस दाब को हम क्या कहते हैं, द्रव स्थितिक दाब कहा जाता है। इस दाब का मान होता है वह स्वस्थ मनुष्य में, स्वस्थ मनुष्य में इनका मान होगा वह आपको ध्यान रखना सत्तर एम एम एच जी होता है। इसका मान कितना होता है? सत्तर एम एम एच जी होता है, मिली मरकरी होता है। तो इस प्रकार से मिलीमीटर मरकरी होता है, वो कितना होता है? तो स्वस्थ मनुष्य में सत्तर एम एम एच जी होता है। अब इसके बाद में आप ध्यान दीजिए कि यह द्रव जब छनता है, यानी इस दाब के कारण से छनेगा, तो छनने के फलस्वरूप रुधिर है यहाँ पर उपस्थित, और रुधिर के अंदर आपको ध्यान होगा कोलाइडी पदार्थ उपस्थित होते हैं, विभिन्न प्रकार के जो है वो कणिकीय पदार्थ उपस्थित होते हैं, प्लाज्मा प्रोटीन उपस्थित होता है। इन कणिकीय पदार्थों और कोलाइडी पदार्थों के कारण से एक दाब उत्पन्न होता है, जिसे हम रुधिर कोलाइडी रुधिर कोलाइडी परासरणी दाब कहा जाता है, जिसे हम क्या कहेंगे? रुधिर कोलाइडी परासरणी दाब कहा जाता है। रुधिर कोलाइडी परासरणी दाब, या मैंने पहले भी बताया था बी सी ओ पी दाब, ब्लड कोलाइडी ऑस्मोटिक प्रेशर दाब उत्पन्न होता है। तो इसके विपरीत एक दाब तो ये उत्पन्न होगा, जिसे हम क्या कहेंगे? द्रव कोलाइडी परासरणी दाब कहा जाता है। और दूसरा दाब इसके विपरीत उत्पन्न होता है, यानी कुछ छनित्र पहले से उपस्थित होता है जो कि बोमेन संपुट की गुहा में उपस्थित होता है, और उस संपुट में उपस्थित जो द्रव होता है उस द्रव के द्वारा भी विपरीत दिशा में एक दाब लगाया जाएगा जो छनने की क्रिया को रोकता है। उस दाब को हम क्या कहते हैं? तो आपको ध्यान रखना, उस दाब को हम कहेंगे संपुटीय संपुटीय द्रव स्थितिक दाब कहा जाता है। उस दाब को हम क्या कहेंगे? संपुटीय द्रव स्थितिक दाब कहा जाता है। तो ये दो प्रकार के दाब उत्पन्न होते हैं। सी एच पी यानी कैप्सुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर उत्पन्न होता है। ये दो प्रकार के दाब उत्पन्न होते हैं जो कि इसके विपरीत दाब कार्य करते हैं। अब देखो, पहला ध्यान रखना आपको रुधिर कोलाइडी परासरणी दाब। यह दाब होता है वह रुधिर में उपस्थित रुधिर में उपस्थित रुधिर कणिकाओं एवं रुधिर कणिकाओं मतलब आरबीसी, डब्ल्यूबीसी इत्यादि जो रुधिर कणिकाएं होती हैं, उन रुधिर कणिकाओं एवं इसके अंदर जो कोलाइडी पदार्थ उपस्थित होते हैं, प्लाज्मा प्रोटीन वगैरह, इन कोलाइडी पदार्थों के कारण से उत्पन्न होने वाले दाब को पदार्थों के कारण से उत्पन्न होता है, पदार्थों के कारण उत्पन्न होता है दाब, उस दाब को हम क्या कहते हैं? रुधिर कोलाइडी परासरणी दाब कहते हैं। यह दाब होगा वह छनने की क्रिया को रोकता है, छनने की क्रिया को क्या करेगा? रोकने का कार्य करता है, रोकता है, तो उस दाब को हम क्या कहेंगे? बी सी ओ पी कहा जाता है। तो आप देखेंगे कि रुधिर कणिकाओं एवं कोलाइडी पदार्थों की उपस्थिति के कारण से यह रुधिर में छनने की क्रिया होगी, उसको रोकने का कार्य करता है, जिसे हम क्या कहते हैं? ब्लड कोलाइडी ऑस्मोटिक प्रेशर कहा जाता है, बी सी ओ पी कहा जाता है। और बी सी ओ पी या ब्लड कोलाइडी ऑस्मोटिक प्रेशर होता है, उसका मान होता है वह लगभग 30 एम एम एच जी होता है। तो इनका मान कितना होगा? लगभग 30 एम एम एच जी मान होता है। यह मान होगा वो विपरीत दिशा में लगता है। दूसरा आपको ध्यान रखना है, कुछ छनित्र, कुछ छनित्र या निस्यंद होता है वह पहले से इसमें उपस्थित होता है बोमेन संपुट की गुहा में, और उस द्रव के द्वारा विपरीत दिशा में दाब लगता है। पहले उपस्थित द्रव के द्वारा विपरीत दिशा में दाब लगता है, पहले से उपस्थित द्रव के द्वारा विपरीत दिशा में दाब लगता है, विपरीत दिशा में दाब लगता है, जो कि छनने की क्रिया को, जो निस्यंदन की क्रिया को रोकता है, जो छनने की क्रिया को रोकता है, जो छनने की क्रिया को क्या करेगा, वो रोकता है उस विपरीत दाब को, यानी छनने की क्रिया को रोकता है उस विपरीत दाब को हम क्या कहते हैं, संपुटीय द्रव स्थितिक दाब कहा जाता है। संपुटीय द्रव स्थितिक दाब या कैप्सुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर होता है, उसका मान आपको ध्यान रखना है कितना होता है, 20 एम एम एच जी होता है। तो इसका मान कितना होगा, लगभग 20 एम एम एच जी होता है। तो लगभग 20 एम एम एच जी दाब ये और ये दो दाब होंगे, वो विपरीत दिशा में कार्य करते हैं। तो हमें नेट इफेक्टिव फिल्ट्रेशन प्रेशर होगा वो कितना प्राप्त होता है वह हमें ध्यान रखना है, जिसे हम क्या कहते हैं, शुद्ध या प्रभावी निस्यंदन दाब। इसी दाब से आपको रुधिर छनता है। तो इस प्रकार से आप ध्यान देंगे फिल्ट्रेशन प्रेशर या निस्यंदन दाब होता है, उस दाब का मान हम कैसे प्राप्त करते हैं, सिंपल सा है, हम प्राप्त कर सकते हैं कुल दाब कितना लगता है। तो आप ध्यान देंगे इसका मान ज्ञात करने के लिए नेट इफेक्टिव फिल्ट्रेशन प्रेशर है, उस प्रेशर को ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, जो हाइड्रोस्टेटिक ग्लोमेरुलर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर होता है, ये प्रेशर छानने का कार्य करेगा, इसके विपरीत जो प्रेशर लगते हैं उसको निकाल दिया जाए, B C O P, B C O P और साथ में कौन सा सी एच पी, ये दो दाब लगते हैं, यानी द्रव कोलाइडी परासरणी दाब और आप संपुटीय हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर होता है, ये प्रेशर विपरीत दिशा में लगेंगे। इनका मान निकालेंगे तो हमें प्राप्त हो जाएगा सत्तर एम एम एच जी होता है, वो तो कौन सा मान हो जाएगा, हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर होता है, और साथ में ये दोनों मान आप निकालेंगे तो 20 और 30 50 एम एम एच जी होता है, 50 एम एम एच जी दोनों दाब हो जाएंगे। इन दोनों दाबों को इसमें से निकाल देंगे तो हमें नेट अल्ट्रा फिल्ट्रेशन प्रेशर प्राप्त हो जाता है, जिसका मान कितना होता है, 20 एम एम एच जी हमें प्राप्त होता है। तो इस प्रकार से इस दाब 20 एम एम एच जी दाब होता है, जिसे हम शुद्ध प्रभावी निस्यंदन दाब कहा जाता है। परिभाषा कैसे लिखोगे, वह दाब जिसके माध्यम से बोमेन संपुट की कला के द्वारा रुधिर है उसका निस्यंदन होता है, छनने की क्रियाविधि संपन्न होती है, उस दाब को हम क्या कहते हैं, शुद्ध प्रभावी निस्यंदन दाब कहा जाता है, जिसका मान हमें 20 एम एम एच जी प्राप्त होता है। इसी दाब से जो रुधिर होगा वह छन करके और बोमेन संपुट की गुहा में प्रवेश करता है। तो बोमेन संपुट की गुहा में प्रवेश करने के लिए जो दाब जनरेट होता है वह दाब कौन सा होगा, 20 एम एम एच जी होता है। अब इस दाब से जो रुधिर है उस रुधिर में से छन करके और आपको ध्यान रखना है इसमें प्रवेश करेगा। अब कौन-कौन से पदार्थ छन करके आते हैं, तो ध्यान दीजिए कि इसमें जो रुधिर के अंदर उपस्थित है उसमें रुधिर कणिकाएं होती हैं, उनका आकार बड़ा होता है, इसके कारण से रुधिर कणिकाएं होगी, रुधिर कोशिकाएं होती हैं, वह नहीं छन करके आती हैं। यानी रुधिर कणिकाएं जो आरबीसी होगी या डब्ल्यूबीसी होगी वह छन करके नहीं आएगी, वह नहीं छनती है। तो इसमें कौन-कौन से पदार्थ छनेंगे, तो आप ध्यान देंगे कि इसके अंदर छनने वाले पदार्थ होते हैं, उसमें कौन सा पदार्थ होगा, प्लाज्मा होगा। रुधिर कणिकाएं नहीं होगी तो रुधिर कणिका अतिरिक्त भाग होगा तो रुधिर में कौन सा होता है, प्लाज्मा होता है, और साथ में उत्सर्जी पदार्थ उपस्थित होते हैं। तो प्लाज्मा एवं उत्सर्जी पदार्थ होंगे। प्लाज्मा में भी प्लाज्मा प्रोटीन होगा या प्लाज्मा प्रोटीन नहीं छन करके आता है।
बड़े आकार होने के कारण से, कोलाइडी पदार्थ होने के कारण से यह छन करके नहीं आता है। तो प्लाज्मा में से प्लाज्मा प्रोटीन के अतिरिक्त बाकी वाले भाग होते हैं वह प्लाज्मा में छन करके और इस भाग में आ जाता है। और इस भाग में जो छन करके पदार्थ आता है उस पदार्थ को हम क्या कहते हैं, फिल्ट्रेट कहते हैं, निस्यंद कहा जाता है। तो जो छन करके पदार्थ आता है उसे हम क्या कहेंगे, निस्यंद कहा जाता है, जिसमें रुधिर कणिकाएं छन करके नहीं आएगी, आरबीसी डब्ल्यूबीसी छन करके नहीं आती हैं, तथा प्लाज्मा में बड़े प्लाज्मा प्रोटीन होंगे वह भी छन करके इस भाग में नहीं आते हैं। तो इस भाग में कौन से पदार्थ हो जाएंगे, तो आपको ध्यान रखना है जो निस्यंद होगा उसके अंदर प्लाज्मा होगा, प्लाज्मा के अतिरिक्त और कौन से पदार्थ होंगे, तो इसके अंदर आप देखेंगे अम्ल होंगे एवं आपको ध्यान रखना लवण होते हैं, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम या क्लोराइड हो गया या फॉस्फेट हो गया, इस प्रकार के लवण होते हैं वह छन करके आ जाते हैं। इसके साथ में उत्सर्जी पदार्थ यूरिया, यूरिक अम्ल, क्रिएटिन जैसे पदार्थ होते हैं वह इस निस्यंदन में छन करके आ जाते हैं। अब उसके बाद में अब ये निस्यंदन होता है वो कितना होता है, इसकी मात्रा कितनी होती है, तो ध्यान दीजिए कि जो हमारा हृदय होता है उस हृदय के द्वारा शरीर में रुधिर को पंप किया जाता है, कार्डियक आउटपुट होता है वो पाँच लीटर पर पाँच लीटर पर मिनट होता है, पाँच लीटर प्रति मिनट होता है वह निस्यंद रुधिर होता है, उसको पंप किया जाता है। और जो पाँच लीटर प्रति मिनट रुधिर हृदय के द्वारा शरीर के विभिन्न भागों में पंप किया जाता है उसमें से कुछ रुधिर होगा यकृत में जाएगा, कुछ रुधिर होगा वह शरीर के मस्तिष्क अन्य भागों में प्रवेश करता है। इस प्रकार से जो रुधिर प्रवेश करेगा उसमें से जो रीनियल आर्टरी होती है यानी वृक्कीय धमनी होती है उसके द्वारा हज़ार से बारह सौ एम एल रुधिर होगा वह इस किडनी में प्रवेश करता है। कितना, हज़ार से बारह सौ मिलीलीटर रुधिर होगा वह रुधिर किसमें प्रवेश करेगा, रीनियल आर्टरी में प्रवेश करता है। अब रीनियल आर्टरी में जो हज़ार से बारह सौ मिलीलीटर रुधिर प्रवेश करता है, इस रुधिर में से आपको पता होगा कि जो रुधिर कणिकाएं होती हैं उनकी मात्रा कितनी होती है, पैंतालीस प्रतिशत। शेष पचपन प्रतिशत भाग होगा वह क्या होगा, तो आपको ध्यान रखना है पैंतालीस प्रतिशत भाग होता है वही क्या होता है, प्लाज्मा होता है। तो रीनियल आर्टरी प्लाज्मा होगा, उस प्लाज्मा का मान होता है वो कितना होता है, तो इसके अंदर प्लाज्मा होगा उसका मान होता है वो कितना हो जाएगा, तो आपको ध्यान रखना है यानी पचपन प्रतिशत यानी छः सौ और छः सौ से थोड़ा ऊपर मतलब लगभग साढ़े छः सौ एम एल होता है वो मान किसका हो जाएगा, प्लाज्मा का होता है, जिसे हम क्या कहेंगे, रीनियल आर्टरी प्लाज्मा कहा जाता है। तो इस प्रकार से जो है रीनियल आर्टरी प्लाज्मा होगा वो कितना हो जाएगा, साढ़े छः सौ एम एल होता है। इसमें से छनित्र कितना होता है, उस छनित्र का मान होता है वो प्रति मिनट हम बात कर रहे हैं, दोनों हम बात करेंगे दोनों जो वृक्क होते हैं उसके अंदर की, तो इसमें दोनों वृक्क के अंदर आपको ध्यान रखना है प्रति मिनट जो जो प्लाज्मा होता है उसका निस्यंदन होता है उसे हम कहते हैं ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट कहा जाता है। उसे हम क्या कहेंगे, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट। इस प्लाज्मा में से कितना प्लाज्मा छनित होता है प्रति मिनट, तो आपको ध्यान रखना है एक सौ पच्चीस एम एल प्रति मिनट जो प्लाज्मा है वह आपको ध्यान रखना है क्या होगा, छनित होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट कहा जाता है। तो आपको पूछा जाए ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट कितनी होती है, तो एक सौ पच्चीस मिलीलीटर प्रति मिनट होती है वह ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट होती है। इसी रेट से जो छन करके रुधिर होगा उस रुधिर का प्लाज्मा होगा वह बोमेन संपुट के अंदर आता है। इस अनुसार हम मान ज्ञात करें, अगर ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट है वो प्रति मिनट 125 ml होती है, तो हम एक दिन की बात करेंगे तो पर डे इनका मान हो जाएगा वो आपको ध्यान रखना 180 लीटर पर डे होता है। अगर इनका मान ज्ञात किया जाए तो 180 लीटर पर डे मान होता है। कितना है? 180 लीटर पर डे होता है। अगर इतना हम मूत्र को उत्सर्जन करते हैं तो व्यक्ति तो मर जाएगा। 180 लीटर प्रतिदिन बहुत ज़्यादा होता है, तो इसका क्या हो जाएगा, अधिकांश भाग होगा उनका पुनः अवशोषण हो जाता है। तो अगले सेकंड स्टेप हम पढ़ेंगे और वो कौन सा ध्यान रखना है, पुनः अवशोषण। ये दो पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं कि जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट होती है उसका मान कितना होता है, 125 मिलीलीटर प्रति मिनट होता है। और एक दिन का मान ज्ञात करें, हम गुणा करके और ज्ञात कर लेंगे तो एक घंटे में 60 मिनट होंगे और 60 मिनट को चौबीस घंटे से गुणा करके हम प्राप्त करेंगे तो 180 लीटर पर डे हमें प्राप्त हो जाता है। तो ये हमें ध्यान रखना है। अब हम दूसरा स्टेप पढ़ेंगे और वर्णात्मक पुनः अवशोषण होता है, सेलेक्टिव रीअब्जॉर्प्शन होता है। तो पहला स्टेप आपका कंप्लीट हो गया, परानिस्यंदन। परानिस्यंदन किसके द्वारा? बोमेन संपुटम ग्लोमेरुलस के द्वारा। दाब होंगे तीन प्रकार के दाब हमें ध्यान रखना है, ग्लोमेरुलस हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर, रुधिर कोलाइडी परासरणी दाब और संपुटीय द्रवस्थितिक दाब। उसके बाद में नेट इफेक्टिव फिल्ट्रेशन प्रेशर होगा और उस मान होता है 20 एम एम एच जी। इसी से आपको ध्यान रुधिर छन करके और बोमेन संपुट में आ जाता है और बोमेन संपुट में जो भाग आता है उसे हम क्या कहते हैं, निस्यंद कहा जाता है। अब निस्यंद का पुनः अवशोषण किस प्रकार से होता है उस बारे में हम बात करेंगे कि निस्यंदन का पुनः अवशोषण किस प्रकार से होता है। तो ये ध्यान दीजिए सेकेंड स्टेप, और सेकेंड स्टेप कौन सा है, वर्णात्मक पुनः अवशोषण है। वर्णात्मक पुनः अवशोषण का मतलब क्या है कि यहाँ पर पुनः अवशोषण होता है वो अलग अलग पदार्थों का अलग अलग स्थानों पर होता है, यानी पुनः अवशोषण होगी उसकी क्रियाविधि होती है वो अलग अलग स्थानों पर अलग अलग होती है तथा यहाँ पर सेलेक्टिव रूप से पदार्थों का पुनः अवशोषण होता है। इस कारण से इसे हम क्या कहते हैं, वर्णात्मक पुनः अवशोषण कहा जाता है। अब वर्णात्मक पुनः अवशोषण होगा उसमें आप ध्यान देंगे तो अलग अलग भागों में वर्णात्मक पुनः अवशोषण होता है, सेलेक्टिव रीएब्जॉर्प्शन होता है पुनः अवशोषण। अब ध्यान दीजिए वर्णात्मक पुनः अवशोषण में सबसे पहले जो निस्यंद है वो किस में आ जाता है, तो आपको देखते हैं समीपस्थ कुंडलित नलिका में आ जाता है। तो सबसे ये देखो जो आ रहा है निस्यंद, उस निस्यंद के अंदर क्या उपस्थित होते हैं, विभिन्न प्रकार के पदार्थ उपस्थित होते हैं। इसके अंदर आपको ध्यान रखना है यूरिया भी उपस्थित होगी, यूरिक अम्ल भी उपस्थित होगा, यूरिक अम्ल भी उपस्थित होगा और क्रिएटिन भी थोड़ी मात्रा में उपस्थित होता है। तो क्रिएटिन होगा, यूरिया होगी, यूरिक अम्ल होंगे। इसके अतिरिक्त आपको ध्यान रखना है इसमें ग्लूकोज भी उपस्थित होता है, ग्लूकोज के अतिरिक्त एमिनो अम्ल भी उपस्थित होते हैं और इसके अतिरिक्त आपको ध्यान रखना है खनिज लवण होते हैं, ये भी उपस्थित होते हैं, कुछ विटामिन होते हैं, ये भी उपस्थित होते हैं और हार्मोन्स भी उपस्थित होते हैं। तो इस प्रकार के पदार्थ उपस्थित होंगे। इनमें से जो उपयोगी पदार्थ होते हैं ग्लूकोज, एमिनो अम्ल, लवण या कुछ वसीय अम्ल होते हैं, वसीय अम्ल इत्यादि जो पदार्थ होते हैं, इन उपयोग और खनिज लवण होंगे, विटामिन्स होंगे, इन उपयोगी पदार्थों को पुनः अवशोषित करके, इन उपयोगी पदार्थों को पुनः अवशोषित करके और किसमें डालना, रुधिर में डालना क्या कहलाता है, वर्णात्मक पुनः अवशोषण कहलाता है। क्लियर हो गया। वर्णात्मक पुनः अवशोषण किसे कहेंगे? तो जो छन करके बोमेन संपुट में आता है उस निस्यंद में से उपस्थित यूरिया, यूरिक अम्ल, क्रिएटिन, ग्लूकोज, एमिनो अम्ल, लवण, विटामिन, वसीय अम्ल इत्यादि होते हैं। इनमें से उपयोगी एवं लाभदायक पदार्थों को अवशोषित करके और पुनः रुधिर में डालने की प्रक्रिया होती है, उसे हम क्या कहते हैं, वर्णात्मक पुनः अवशोषण कहा जाता है। सबसे पहले हम देखते हैं समीपस्थ कुंडलित नलिका या जिसे हम पीसीटी में पुनः अवशोषण, पीसीटी में पुनः अवशोषण किस प्रकार से होता है, यानी आपको ध्यान रखना है जो समीपस्थ कुंडलित नलिका होती है उसमें पुनः अवशोषण किस प्रकार से होगा। तो हमने पढ़ा था कि जो समीपस्थ कुंडलित नलिका होती है उसके अंदर इस प्रकार की संरचनाएं उपस्थित होते हैं। आप जान गए होंगे ये इस प्रकार की संरचना है जिसे हम क्या कहेंगे, तो आपको ध्यान रखना है सूक्ष्मांकुर कहा जाता है। इसके अंदर क्या उपस्थित होते हैं, बहुत सारे सूक्ष्मांकुर उपस्थित होते हैं और सूक्ष्मांकुर होंगे वो मिलकर के किसका निर्माण करते हैं, ब्रश बॉर्डर का निर्माण करते हैं। और ब्रश बॉर्डर का निर्माण करने के कारण से अवशोषणकारी सतह का क्षेत्रफल यहाँ पर बढ़ जाता है और सर्वाधिक अवशोषण होता है वह पुनः अवशोषण किस भाग में होता है, समीपस्थ कुंडलित नलिका में होता है। तो सबसे अधिक पुनः अवशोषण होगा वह किस भाग में होता है, समीपस्थ कुंडलित नलिका में होता है। समीपस्थ कुंडलित नलिका होगी उसके अंदर सूक्ष्मांकुर उपस्थित होते हैं जो कि अवशोषणकारी सतह का क्षेत्रफल बढ़ा देते हैं और इसके कारण से सर्वाधिक अवशोषण होगा वह समीपस्थ कुंडलित नलिका में होता है। समीपस्थ कुंडलित नलिका में आप ध्यान देंगे तो यहाँ पर से अवशोषण होता है, उसमें आप देखेंगे ग्लूकोज का यहाँ पर अवशोषण हो जाता है, वो हंड्रेड परसेंट हो जाता है ग्लूकोज का। और एमिनो अम्ल का अवशोषण होगा वो भी यहाँ पर पूरा हो जाता है, एमिनो अम्ल का अवशोषण हो जाता है। और आप ध्यान देंगे वसीय अम्ल होगा उसका भी अवशोषण होता है वह यहाँ हंड्रेड परसेंट हो जाता है। तो एमिनो अम्ल, वसीय अम्ल और ग्लूकोज होंगे इनका हंड्रेड परसेंट अवशोषण हो जाता है। इसके अतिरिक्त आपको ध्यान रखना है जो विटामिन्स होते हैं उस विटामिन का अवशोषण भी यहाँ पर हो जाता है। इन पदार्थों का यहाँ पर हंड्रेड परसेंट पुनः अवशोषण हो जाता है, यानी संपूर्ण रूप से पुनः अवशोषित हो जाते हैं। यदि मूत्र के साथ में ग्लूकोज की मात्रा उपस्थित है तो वो अन मतलब वह कंडीशन है वो आपको देखना किसी रोग की परिस्थिति है उसमें में हो सकता है, अन्यथा आपको देखना है ग्लूकोज, एमिनो अम्ल, वसीय अम्ल, विटामिन होते हैं उनका यहाँ पर पूर्ण रूप से क्या हो जाता है, अवशोषण हो जाता है। तो ग्लूकोज हो गया, एमिनो अम्ल, वसीय अम्ल, विटामिन होते हैं उनका हंड्रेड परसेंट इस भाग में अवशोषण हो जाता है, पुनः अवशोषण हो जाता है।
इसके अतिरिक्त आप ध्यान दीजिए जो लवण उपस्थित होते हैं, जैसे कि आप ध्यान देंगे सोडियम है या पोटेशियम है या कैल्शियम है, या इसके अतिरिक्त आप ध्यान देंगे क्लोराइड है या फॉस्फेट है, इस प्रकार के लवण होते हैं। इन लवणों का जो अवशोषण होता है वह यहाँ पर सत्तर से अस्सी प्रतिशत भाग का हो जाता है। तो सत्तर प्रतिशत भाग होगा उसका अवशोषण इन लवणों का भी इस भाग में हो जाता है। इसके अतिरिक्त जल होगा उसका अवशोषण भी इस भाग में हो जाता है और जल का इस भाग में अवशोषण होता है वह आपको ध्यान रखना है साठ से अस्सी प्रतिशत तक हो जाता है। साठ से अस्सी प्रतिशत जल होगा उसका अवशोषण इस भाग में हो जाता है। तो इस भाग में किन किन पदार्थों का अवशोषण होता है, तो आप ध्यान देंगे ग्लूकोज, एमिनो अम्ल, वसीय अम्ल, विटामिन होते हैं, उनका संपूर्ण अवशोषण यहाँ पर हो जाता है। जल का यहाँ पर साठ से अस्सी प्रतिशत अवशोषण होता है तथा लवण होते हैं उनका यहाँ पर अवशोषण होता है वह सत्तर प्रतिशत होता है। सत्तर से अस्सी प्रतिशत यहाँ इनका अवशोषण यहाँ पर हो जाता है। तो यह हमें ध्यान रखना है। इसमें से ग्लूकोज, एमिनो अम्ल और विटामिन और लवण होते हैं, इनका अवशोषण होगा सक्रिय अभिगमन के माध्यम से होता है। किसके माध्यम से होगा? सक्रिय अभिगमन के माध्यम से होता है। तो सक्रिय अभिगमन के माध्यम से लवण होंगे, ग्लूकोज और एमिनो अम्ल होते हैं और इनका अवशोषण होता है। जबकि वसीय अम्ल का होगा वह निष्क्रिय अभिगमन के माध्यम से होता है। वसीय अम्ल का अवशोषण होगा वह किसके माध्यम से? निष्क्रिय अभिगमन के माध्यम से होता है। जबकि जल का अवशोषण होता है वह परासरण क्रिया के माध्यम से होता है, यानी ऑस्मोटिक प्रेशर होगा उसके माध्यम से, परासरण क्रिया के माध्यम से जल का अवशोषण हो जाता है। तो यह पहला अवशोषण किसमें हो जाएगा? पीसीटी में पुनः अवशोषण हो जाता है। यानी पीसीटी में कुल साठ से आपको जानते हैं सत्तर प्रतिशत भाग होगा उसका अवशोषण होता है वो किस भाग में हो जाता है? इस भाग में हो जाता है। शेष जो पैंतीस प्रतिशत भाग रहता है उनका अवशोषण होगा वह किस में हो जाएगा? हेनले के लूप में अवशोषण होगा। हेनले के लूप में अवशोषण, हेनले के लूप में अवशोषण होगा। और हेनले के लूप के दो भाग होते हैं, हेनले के लूप के दो मुख्य भाग होते हैं। एक तो आपको ध्यान रखना ये भाग होगा उसे हम क्या कहेंगे? अवरोही भुजा। कौन सी भुजा हो जाएगी? अवरोही भुजा। और अवरोही भुजा होती है हेनले की लूप की, इसकी उपकला होती है वो सल की उपकला होती है और इसके द्वारा केवल और केवल आपको ध्यान रखना है जल का पुनः अवशोषण होता है। केवल और केवल यहाँ से कौन सा पदार्थ बाहर की ओर निकलेगा? जल का अवशोषण होता है। अन्य लवणों के लिए कैसा होता है? अपारगम्य होता है। यानी लवण होंगे उनका पुनः अवशोषण होता है वो इस भाग के माध्यम से नहीं होता है। तो लवण होंगे उनका अवशोषण नहीं हो पाएगा, केवल किसका अवशोषण होगा? जल का अवशोषण होगा। और जल का अवशोषण होने के कारण से जो यहाँ पर जो पदार्थ उपस्थित है वो कैसा हो जाएगा? उच्च परासरी हो जाता है। यानी इसके अंदर तरल उपस्थित है वो तरल कैसा हो जाएगा? उच्च परासरी हो जाता है, उच्च परासरणी हो जाता है, उच्च परासरी हो जाता है। तो ये उच्च परासरी या उच्च परासरणी प्रकार का हो जाता है, यह हमें ध्यान रखना है। तो पहला भाग कौन सा हो जाएगा? तो आपको देखना है आरोही अवरोही भुजा में अवशोषण, अवरोही भुजा में। और अवरोही भुजा में केवल और केवल किसका होता है अवशोषण? जल का अवशोषण होता है। यह लवणों के लिए कैसा होता है? अपारगम्य होता है। और इसके कारण से इस भाग में जो द्रव होगा, जो तरल होता है वो उच्च परासरी हो जाता है।
फिर उसके बाद में दूसरा भाग आपको ध्यान रखना है, और कौन सा भाग, आरोही भुजा। और आरोही भुजा होगी वह जल के लिए क्या होती है, अपारगम्य, यानी यहाँ से जल का अवशोषण नहीं होगा, केवल आपको ध्यान रखना है यहाँ पर सोडियम है, पोटेशियम है, क्लोराइड है, इस प्रकार के पदार्थों का अवशोषण होता है। तो आरोही, आरोही भुजा होगी, वह आरोही भुजा होती है वह घनाकार उपकला से बनी होती है, और सिंपल जो क्यूबॉइडल एपिथेलियम होती है उस एपिथेलियम के माध्यम से सोडियम, पोटेशियम और क्लोराइड का अवशोषण होगा, यहाँ पर जल का पुनः अवशोषण नहीं होगा। और जल का पुनः अवशोषण नहीं होगा तो यहाँ पर जो है ये पदार्थ कैसा हो जाएगा, समपरासरी हो जाता है। तो इस प्रकार से समपरासरी हो जाएगा, यह आपको ध्यान रखना है। तो हेनले के आरोही भुजा होगी, उस आरोही भुजा में किसका अवशोषण होता है, साल्ट का अवशोषण होता है। देखो आप ऐसे ध्यान रख सकते हैं कि डिसेंडिंग होगी उसके अंदर तो जल का अवशोषण होता है, जबकि असेंडिंग होती है ए एस आस, आस मतलब मतलब एक मतलब असेंडिंग, असेंडिंग से कौन सा साल्ट का अवशोषण हो जाता है। तो ऐसा भी याद रख सकते हैं कि जो है आस होगा उस भाग से किसका अवशोषण हो जाता है, तो आप ध्यान देंगे ए एस असेंडिंग से साल्ट का अवशोषण हो जाता है, ऐसा भी याद रख सकते हैं। तो यहाँ पर सोडियम और पोटेशियम और क्लोराइड होगा उनका अवशोषण हो जाता है। अब अवशोषण होगा, यहाँ पर कुछ मात्रा में जल का अवशोषण होता है, और उसके बाद में आपको ध्यान रखना ये किसमें चला जाएगा, तो आपको ध्यान डीसीटी में पुनः अवशोषण। तो अगला भाग कौन सा हो जाएगा, तीसरा डीसीटी में पुनः अवशोषण, यानी दूरस्थ कुंडलित नलिका में पुनः अवशोषण होता है। तो दूरस्थ कुंडलित नलिका में आप ध्यान देंगे सोडियम पोटेशियम का अवशोषण हो रहा है, साथ में आपको ध्यान रखना है क्लोराइड का अवशोषण होता है, इन आयनों का अवशोषण होता है, और इनके साथ साथ आपको ध्यान रखना है इस भाग में जल का भी अवशोषण होगा। और जल का अवशोषण होता है वह आपको ध्यान रखना है यहाँ पर एक हार्मोन की उपस्थिति में होगा, जिसे हम क्या कहते हैं, एडीएस हार्मोन कहा जाता है, एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन कहा जाता है। एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन होगा, इस हार्मोन के माध्यम से होता है। सोडियम का अवशोषण होगा वह एल्डोस्टेरोन की सहायता से, और जो है वह जल का अवशोषण होता है वह किस हार्मोन की सहायता से होता है, तो एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन की सहायता से होता है, जो कि पीयूष ग्रंथि के पश्च पाली से स्रावित होता है। पीयूष ग्रंथि के पश्च पाली से स्रावित होने वाला वैसोप्रेसिन या एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन होता है। इस हार्मोन के द्वारा अतिरिक्त जल का क्या कर लिया जाता है, जल का अवशोषण कर लिया जाता है। अतिरिक्त जल होगा उसका अवशोषण कर लिया जाता है, यह हमें ध्यान रखना है। यानी जल की अतिरिक्त मात्रा होगी, अधिक मात्रा होती है जल की, तो उसको आपको ध्यान रखना है यह एंटीडाययूरेटिक कम मात्रा में स्रावित होगा, जिसके कारण से अधिक मूत्र के साथ स्रावित हो जाता है। यदि जल की मात्रा की शरीर में कमी होती है तो यह एडीएस हार्मोन अधिक मात्रा में स्रावित होगा, जिससे मूत्र होता है वह कंसंट्रेट होता है, ज़्यादा उच्च परासरी हो जाता है। तो इस प्रकार से जल का एवं कुछ लवणों का अवशोषण होता है वह दूरस्थ कुंडलित नलिका में हो जाता है। फिर उसके बाद में अगला भाग आएगा संग्रह नलिका, और संग्रह नलिका होती है, इस संग्रह नलिका के माध्यम से जल का अवशोषण होता है। जल का अवशोषण होगा, इसके अतिरिक्त आप ध्यान देंगे जल के अतिरिक्त कुछ मात्रा में यूरिया होती है, उसका भी क्या होता है यहाँ पर अवशोषण होता है। और यह यूरिया होगी, इस यूरिया के द्वारा जो बाहर की ओर उपस्थित मेडुलरी द्रव है, मेडुलरी उत्तक द्रव होगा, उस उत्तक द्रव की परासरण को नियंत्रित करने का कार्य है वो किसके द्वारा किया जाएगा, इस यूरिया के द्वारा किया जाता है। तो इस प्रकार से यूरिया एवं कुछ मात्रा में जल है उसका अवशोषण संग्रह नलिका के द्वारा हो जाता है। और उसके पश्चात में संग्रह नलिका होगी वो किसमें खुलेगी, तो आपको देखना है बेलिनाई की डक्ट में खुलेगी। और बेलिनाई की वाहिनी होगी वो माइनर कैलिक्स में, मेजर कैलिक्स में खुलेगी, फिर मेजर कैलिक्स होगा वो पेल्विस या श्रोणी भाग में, और श्रोणी से मूत्र वाहिनी के द्वारा मूत्राशय में डाल दिया जाता है। तो इस प्रकार से मूत्र निर्माण की क्रियाविधि होगी वह पूर्ण हो जाती है। अब उसके बाद में तीसरा स्टेप है वो कौन सा है, स्त्रावण के बारे में। इसमें ध्यान दीजिए स्त्रावण किसे कहा जाता है, तो कुछ इस प्रकार के पदार्थ होते हैं, इन पदार्थों को यहाँ पर निस्यंदन नहीं हो पाता है, डायरेक्टली रूप से निस्यंदित नहीं हो पाते हैं। और इसके कारण से यहाँ पर पार्श्व में जो धमनी उपस्थित है, यहाँ ये धमनी उपस्थित है और ये धमनी होगी वो पूरे इस प्रकार से फैली हुई रहती है। इस धमनी की उपकला होगी उसके द्वारा यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, यहाँ से सीधा ये धमनी की उपकला है उसके द्वारा सीधा या तो आपको ध्यान रखना है कि इसमें पीसीटी में, या आपको ध्यान रखना है डीसीटी में, यहाँ आपको ध्यान रखना है संग्रह नलिका होती है उसमें सीधा डाल दिया जाता है। यानी आपको क्या ध्यान रखना है कि कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जिनका अवशोषण होता है वह इस उपकला के माध्यम से नहीं हो पाता, निस्यंदन ये छन नहीं पाते हैं, इस प्रकार के पदार्थ होते हैं उनको जो धमनी होती है उस धमनी की उपकला के माध्यम से सीधे समीपस्थ कुंडलित नलिका, दूरस्थ कुंडलित नलिका या संग्रह नलिका होती है उसमें स्रावित कर दिए जाते हैं, यहाँ से सीक्रेट कर दिए जाते हैं सीधे, और सीधे यहाँ से यहाँ तक सीक्रेट कर दिए जाएंगे। इस प्रकार की परिस्थिति होगी उसे हम क्या कहेंगे, तो यहाँ पर सीधे सीक्रेट कर उसे हम स्रावण कहते हैं या नलिकीय सीक्रेशंस कहा जाता है। तो इस प्रकार से नलिकीय सीक्रेशंस होगा, उसमें कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जैसे हिपूरिक अम्ल है, क्रिएटिन्स है या यूरिक अम्ल है। इसके अतिरिक्त आपको ध्यान रखना है इसमें मुख्य रूप से जो पोटेशियम होता है उसका, या कुछ मात्रा में हाइड्रोजन होते हैं उस हाइड्रोजन आयन का, पोटेशियम का और अमोनिया होती है उसका होता है, वह आपको ध्यान रखना सीधा किसमें डाल दिया जाता है, नलिकाओं के माध्यम से, दूरस्थ कुंडलित नलिका, समीपस्थ कुंडलित नलिका, यहाँ आपको ध्यान रखना है संग्रह नलिका होती है उसमें डाल दिया जाता है। और इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, सीक्रेशंस कहा जाता है, या इसे ट्यूबुलर सीक्रेशंस कहा जाता है, नलिकीय स्रावण कहा जाता है। और इस प्रकार की प्रक्रिया के माध्यम से मूत्र का निर्माण होता है। तो यह हमें ध्यान रखना है किसके बारे में, मूत्र निर्माण की क्रियाविधि के बारे में, किस प्रकार से मूत्र का निर्माण होता है। अब एक दो चीज़ें और ध्यान रख सकते हैं। मूत्र का तो पीला रंग होता है वह यूरोक्रोम के कारण से होता है, और यूरोक्रोम बनता है वह किसके कारण से बनता है, बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन होगा, उनके विघटन के फलस्वरूप यूरोक्रोम का निर्माण होता है। तो यह हमें इस प्रकार से ध्यान रखना है। इसी के साथ में आपका जो मूत्र निर्माण की क्रियाविधि का जो पार्ट है वो कंप्लीट होता है।